Hello everyone, welcome to Magnet Brains IIT JEE and NEET channel. Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और सॉल्यूशंस के साथ यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में आपको यहाँ पे तैयारी कराई जा रही है एनटीएसई एग्जाम और ओलंपिक एग्जाम्स की भी। ये जो चैनल आप वॉच कर रहे हैं Magnet Brains IIT JEE and NEET channel, ये अकेला एक ऐसा चैनल जो आपको तैयारी करवा रहा है from eight, ninth and tenth class foundation. मतलब आपके अगर सपना है आईआईटी जेईई डबल ई को क्रैक करने का, तो यहाँ पे आप मेरे द्वारा, मतलब आपके अपने अभिषेक कुमार सर द्वारा आप तैयारी कर रहे हैं किसकी, फाउंडेशन पार्ट की। तो foundation maths आप कर रहे हैं मेरे थ्रू तैयारी सिर्फ इसी चैनल पे, Magnet Brains IIT JEE and NEET channel. Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे जब आप जुड़ते हैं तो सारा बेस्ट कंटेंट सारी बेस्ट फैकल्टीज के थ्रू ही आपको प्रोवाइड किया जाता है। ये अकेला एक ऐसा चैनल जहां पे आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन, सारी वीडियोस मिलेंगी, सारे डीपीपीज मिलेंगे, उनके पूरे थ्योरी लेक्चर्स मिलेंगे और इसी के साथ में आपको यहाँ पे कंप्लीट टेस्ट सीरीज और टेस्ट सीरीज के साथ में ऐसे वीडियोस जो कि आपको यहाँ पर स्ट्रेस मैनेजमेंट भी सिखाती हैं। तो डेफिनेटली अगर आप अपने स्कूल की तैयारी कर रहे हैं, उसके साथ आप तैयारी कर रहे हैं किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, तो यहाँ पे स्ट्रेस को कैसे मैनेज करना है, कैसे चीज़ों को साथ में लेके आगे अपने एम को पाना है, ये वीडियोस भी आपको मिलती हैं अकेले Magnet Brains IIT JEE and NEET channel पे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। इस वीडियो में हम लोग क्या कवर कर रहे हैं, तो इस वीडियो में आप लोग देख रहे हैं हम लोग प्रैक्टिस शीट्स कवर कर रहे हैं। अब प्रैक्टिस शीट Part 1 आप वॉच कर रहे हैं और टॉपिक जो आप देख रहे हैं वो है ratio, Proportion and Variation. पूरी उम्मीद करता हूं आपने कंप्लीट थ्योरी यहाँ पे अटेम्प्ट की होगी। उस थ्योरी में मैंने आपको तीन थ्योरीज जो पढ़ाई हैं, जहां पे मैंने आपको ratio अलग से पढ़ाया, फिर आपको वर्ड Proportion अलग से पढ़ाया, उसके बाद आपको वर्ड Proportion के बाद Variation बहुत अच्छे से पढ़ाया। उनसे रिलेटेड मैंने आपको तीन डीपीपीज दी। उन तीन डीपीपीज में मतलब बेसिकली दो डीपीपीज थी, डीपीपी वन जहां पे मैंने आपको अराउंड दस क्वेश्चंस कवर कराए थे और डीपीपी टू के दो पार्ट्स आपको दिए गए थे जहां पे मैंने आपको Part 1 और पार्ट टू में पांच पांच question related to proportion and variation solve करवाए थे। पूरी उम्मीद करता हूं ये सब कुछ आपका कंप्लीट हो गया होगा और अब आप वॉच कर रहे हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस। तो हर वीडियो में आपको मिलेंगे दस क्वेश्चन, ठीक है। इन दस क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से लगाइए। हर वीडियो में आपको, मतलब हर इन प्रैक्टिस शीट्स में आपको पूरे ratio related, proportion related, variation related क्या क्वेश्चंस कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में कवर अप हो सकते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ वेराइटीज आपको मिलेंगी सिर्फ Magnet Brains IIT JEE and NEET channel पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में पहला सवाल ये कुछ ऐसा है आपके सामने कि अगर A is to B की वैल्यू फाइव is to four है, देखिए आपको एक ratio दिया हुआ है, किसका, दो क्वांटिटीज का। आपको यहाँ पर A is to B बोल के बताया है और वो है फाइव is to four.
और यहाँ पे आपको बी इज टू सी की भी एक ratio दिया हुआ है जो कि sixteen is to twenty five आपको पता है। अब आपसे कहा है कि आप बताइए A is to B is to C तीन क्वांटिटीज के बीच का अगर ratio जानना हो तो इस केस में हम क्या करेंगे। अब देखिए यहाँ पे तीन क्वांटिटीज आ गई, दो दो क्वांटिटी का रेफरेंस देते हुए तीन क्वांटिटी। तो आपको जब मैंने Variation पढ़ाया था तो वहाँ पे आपको मैंने बताया था दो क्वांटिटीज और तीन क्वांटिटीज, मतलब जॉइंट Variation हो आपका था एक, दूसरा था आपका कंबाइंड Variation. तो जॉइंट और कंबाइंड के बारे में भी जब मैंने आपको नॉलेज दी थी तो आपको वहाँ से पता चला था कि तीन क्वांटिटीज भी हो सकती हैं। Ratio के पार्ट में मैंने आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस कराए थे जहां पे तीन क्वांटिटीज थी। तो बेसिकली ये जो सवाल है ये ratio रिलेटेड है, ना कि Proportion रिलेटेड। अब जब आप ratio देखते हैं तो ए इज टू बी और बी इज टू सी दिया है, बट ratio के बाद जब आपने Proportion का वीडियो सुना होगा तो आपने देखा कि दो ratio का भी आपस में जब कंपैरिजन किया जाता है, क्योंकि दोनों क्वांटिटी सेम है, इधर ए इज टू बी मतलब बी दिया है डिनोमिनेटर में और बी इज टू सी मतलब बी दिया है न्यूमरेटर में। तो क्या यहां से मैं ऐसा बोल सकता हूं कि A by B is to इस ratio का जब कंपैरिजन मैं करूंगा किसके साथ, बी इज टू सी के साथ, तो यहां पर बी इज टू सी के साथ जब इसका कंपैरिजन होता है तो बेसिकली यहां पे हम इसको लिख सकते हैं किस तरीके से। तो आपको बताया था Proportion के केस में इन दो रेशियोज को आप लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो A is to B is equals to B is to C, जहां पे बी कॉमन हो जाएगा और इसको हम लिख सकते हैं A is to B is to C, लेकिन ये तभी कर सकते हैं जब बी की वैल्यू सिमिलर हम कर दें। तो बी की वैल्यू कुल मिला के हमें सिमिलर करनी है। ये जो ratio दिया है ए इज टू बी, तो ए बाई बी जो हमें दिया है ये दिया है फाइव बाय फोर, और जो हमें बी बाई सी दिया है बी इज टू सी, जब मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे तो इसको हम लिख सकते हैं A by B by C, और बी बाई सी जब हम लिखते हैं तो हम यहाँ देख रहे हैं ये हमें सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव दिया है, मतलब बी की वैल्यू यहाँ पर सिक्सटीन दी है। तो क्या मैं यहाँ पे ऐसा कुछ कर सकता हूँ कि ये बी की वैल्यू सिक्सटीन बन जाए? तो इसके लिए आप देखेंगे हाँ फोर से फोर हम इक्विवेलेंट फ्रैक्शन कर सकते हैं और यहाँ पे ये वैल्यू ए बाय बी का इक्विवेलेंट ratio जो बन के आएगा वो आएगा five into four is twenty and four into four is sixteen. अब आप देख रहे हैं A by B twenty is to sixteen है और B by C sixteen is to twenty five है। जब हम इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो therefore A is to B is to C के लिए हम लिख सकते हैं ए के लिए वैल्यू है ट्वेंटी, बी दोनों में कॉमन था तो मैंने कॉमन ले लिया सिक्सटीन और सिक्सटीन का एक ratio बनाया सी के साथ। तो इस तरह के कंपैरिजन को जब तीन क्वांटिटी में जब मीन सिमिलर होता है तो मीन को हम कॉमन ले लेते हैं और twenty is to sixteen is to यहाँ पे हम सी की वैल्यू लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव।
तो हम ये ratio बोल सकते हैं कि तीन क्वांटिटीज का जो ratio आपस में बन के आएगा Proportion को सॉल्व करने के बाद, तो वो बन के आएगा twenty is to sixteen is to twenty five, twenty is to sixteen is to twenty five. तो यहाँ पे मैं कहूँगा इस सवाल में क्वेश्चन नंबर वन में इसका सही आंसर जो है वो डी ऑप्शन है। क्लियर है? तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने बस रेशियोज को सिमिलर किया है। रेशियोज के में भी हमने इक्विवेलेंट ratio देखा, हमने इस बी को कॉमन किया है। तो ये बी ऑलरेडी 16 दिया था, 4 को मैं 16 बना सकता था, इसलिए मैंने 4 को 16 बनाने के लिए इक्विवेलेंट ratio का यहाँ पे यूज़ किया। ये क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर है डी ऑप्शन, twenty is to sixteen is to twenty five, ये आपका आंसर है यहाँ पर। अभी मूव करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखिएगा। यहाँ पे ये कह रहा है P and Q have some coins with them. P और Q दो, दो ऐसा मैं बोल लूं कि कोई दो पर्सन है या दो कोई स्टूडेंट है जिनका नाम P और Q दिया है, दो कैरेक्टर्स का नाम ले लीजिए, और इनके पास कुछ कॉइन्स हैं। The ratio of the number of coins with P and Q is seven is to eight, और इनके पास जो कॉइन्स है, नंबर ऑफ कॉइन्स, वो एक ratio फॉर्मेशन कर रहे हैं सेवन इज टू एट। जब भी मुझे इस ratio को रिमूव करना है तो मैं कहूंगा let the number of coins, let the number of coins, let the number of coins P has, P के पास कितने नंबर ऑफ कॉइन्स होंगे, तो ये हम एक अननोन क्वांटिटी जब भी ratio रिमूव करना है वो मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हम कहेंगे P के पास जो कॉइन्स है वो सेवन एक्स कॉइन्स है, और Q के पास तो let the number of coins, let the number of coins Q has, Q के पास कितने नंबर ऑफ कॉइन्स होंगे, तो Q के पास यहाँ पे होंगे एट एक्स, तो ये एट एक्स नंबर ऑफ कॉइन्स होंगे Q के पास, सेवन एक्स एंड एट एक्स। तो P and Q have some coins with them, the ratio of the number of coins with P and Q is seven is to eight. Q has five more coins. अब यहाँ पे ये बोल रहा है कि Q के पास जो नंबर ऑफ कॉइन्स है, ठीक है, तो Q has five more coins than P has. अभी देखिए डिनोमिनेशन नहीं दिया है, तो यहाँ पे जो ratio दिया है, हम एक काम करते हैं, नंबर ऑफ कॉइन्स ratio का साइन रिमूव नहीं करते, हम यहाँ पे एक काम ये कर सकते हैं कि ratio ऐसे का ऐसे ही लिखे रहने दें, और ये जो आगे का स्टेटमेंट था इसको पढ़ के मुझे ये समझ आ रहा है कि Q का रेफरेंस मानते हुए Q का ये बोल रहा है Q के पास जो है पांच ज्यादा कॉइन्स हैं एज कंपेयर टू P, तो हम बोलते हैं कि P के पास X नंबर ऑफ कॉइन है। अगर P के पास X नंबर ऑफ कॉइन है तो Q के पास क्योंकि पांच ज्यादा है तो X प्लस फाइव कॉइन हम बोलते हैं Q के पास है, ठीक है। तो P के पास क्योंकि X कॉइन है तो Q के पास X प्लस फाइव कॉइन है, और इन दोनों नंबर ऑफ कॉइन्स का जब ratio निकाला गया P is to Q, तो वो कुछ इस तरीके से बन के आ रहा है, और ये वैल्यू हमारी आ रही है सेवन बाय एट की।
तो यहाँ पे मैंने समझा था पहले, तो मैंने क्योंकि क्वेश्चन पूरा रीड नहीं किया था तो क्वेश्चन में आगे हमें ऐसा लगा कि डिनोमिनेशन दिया होगा, डिनोमिनेशन नहीं दिया है। सवाल में सिंपल क्या बोला है, तो क्वेश्चन पहले पूरा रीड कर लेंगे और उसके बाद ही जब हम सॉल्व करना चालू करेंगे तो इस तरीके से इक्वेशन बन के आएगी। यहाँ से आप एक्स निकाल लीजिए। तो यहाँ पे पूछा find the number of coins with Q, Q के पास कितने कॉइन होंगे, एक्स प्लस फाइव, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो x की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। तो ये आ जाएगा एट एक्स, एट एक्स के साथ जाके मल्टीप्लाई होगा और ये यहाँ जाएगा तो ये आ जाएगा seven x plus thirty five, और ये सेवन एक्स जब इधर जाएगा तो eight x minus seven x will give you x which is equals to thirty five. तो x की वैल्यू फाइनली आ रही है थर्टी फाइव। अब देखिए सवाल में बोला क्या है, तो P के पास कितने कॉइन है, P के पास थर्टी फाइव कॉइन है, Q के पास पांच ज्यादा थे, तो therefore Q has thirty five plus five coin which is equals to forty coins. तो फोर्टी इसका आंसर होना चाहिए था मेरे हिसाब से, इसका answer B option is the correct answer. Clear है? क्या किया हमने कि P and Q के पास कुछ कॉइन थे, उनका ratio दिया था सेवन इज टू एट, तो हमने P के नंबर ऑफ कॉइन्स को X मान लिया, क्योंकि उसके बाद में बोला था Q के पास पांच ज्यादा है P के मुकाबले, तो वो x प्लस फाइव है। इनका जब ratio निकाला जाएगा तो वो ratio निकलेगा सेवन बाय एट, और वो हम जब इक्वेशन सॉल्व करेंगे तो फाइनली मेरे पास Q के पास कितने कॉइन है वो निकल के आ जाएगा, और वो निकल के आ रहा है फोर्टी। क्लियर है? तो यहाँ पर ये फोर्टी बी आंसर आपके सामने है। तो चलिए मूव करते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कह रहा है कि the number x minus four, x minus two, x plus two and x plus ten are in proportion with x, मतलब are in proportion, find x, x पता करिए। तो ये Proportion में देखिए, Proportion का कितना प्यारा सवाल ओरली आप सॉल्व कर सकते हैं। X minus four upon x minus two proportion में है, मतलब इन दोनों का ratio इक्वल है इन दोनों ratio के, तो x plus two upon x plus ten ऐसा बोला है। तो सिंपल क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये आ जाएगा x minus four multiplied with x minus ten which is equals to x plus two multiplied with x minus two. तो इधर देखो a plus b, a minus b, identity लगाएंगे तो ये आ जाएगा a square minus b square. Clear है? और इस साइड आएगा ये एक्स स्क्वायर, ठीक है, minus ten x minus four x plus forty. Distributive law लगा दिया यहाँ पर। या अगर आपको आइडेंटिटी याद है x minus a and x minus b वाली, तो ये सॉल्व हो जाएगी। यहां से ये सॉल्व होके आएगा x square minus fourteen x plus forty which is equals to x square minus four.
X square x square दोनों तरफ कट हो जाएगा। यहाँ पे माइनस फोर्टीन एक्स की जो वैल्यू है वो माइनस फोर माइनस फोर्टी इस तरीके से आएगी। तो माइनस फोर ऑलरेडी था, ये फोर्टी उधर गया तो माइनस फोर्टी हो गया, माइनस फोर्टीन एक्स यहीं पे रहेगा। एक्स की वैल्यू फाइनली ये आ जाएगी minus forty four upon minus fourteen. Clear है? तो यहाँ पे माइनस से माइनस कटा, ये आ गया प्लस, तो the number x minus four minus x minus two, x plus two, x plus ten are in proportion. Proportion को हम ऐसा लिख सकते हैं जो हमने लिख दिया। उसके बाद हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया x minus four x minus ten के साथ, x प्लस टेन जाना चाहिए था, हमने x माइनस लिया है, तो यहाँ पे x प्लस टेन आएगा। दो मिनट होल्ड करिएगा, यहाँ पे हमसे गलती हुई है प्लस माइनस की, कोई दिक्कत नहीं। चलिए इधर देखिएगा, ये x प्लस टेन यहाँ जाएगा तो x प्लस टेन जाके मल्टीप्लाई होगा और x प्लस टू के साथ x माइनस टू, ये वैल्यू हमारी आ जाएगी x square minus four, two का स्क्वायर। यहाँ पे आइडेंटिटी लगाई है, इसको सॉल्व करने पे ये वैल्यू आ रही थी x square plus ten x minus four x minus forty, और इसको सॉल्व करने पे ये आ रही है एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, तो यहाँ पर आपको मिलेगा ten x minus four x मतलब six x minus forty is equals to minus four, और सिक्स एक्स की वैल्यू यहाँ पर आ रही है माइनस फोर प्लस फोर्टी, और ये आ जाएगा six x is equals to thirty six, x की वैल्यू आएगी फाइनली सिक्स, एक्स आया हमारे पास सिक्स। तो यहाँ पे यही हमसे बोला था x बताइए, तो x की वैल्यू आ रही है सिक्स, मतलब इसका आंसर है सी ऑप्शन। तो यहाँ पर कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना था, तीन क्वेश्चन हम पूरे तरीके से सॉल्व कर चुके हैं। मूव करिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा, फोर्थ क्वेश्चन में कह रहा है if Q R is to P R is to P Q की वैल्यू तुम्हें पता है, अगर तुम्हें मैं बोल दूं कि क्यू आर का जब ratio बनाया जाएगा पी आर के साथ और ये तीन क्वांटिटीज अगर हम ratio में लिखें तो यहाँ पर इनकी वैल्यू है one is to four is to seven, ये ऐसा बोला है। तो क्या मैं इस ratio को देख के ये बोल सकता हूँ जो क्यू आर है, अगर मैं ratio रिमूव करता हूँ तो ये मेरा वन एक्स है, एक अननोन क्वांटिटी यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करूंगा ratio रिमूव हो जाएगा, तो क्यू आर की वैल्यू यहाँ पर वन है, ठीक है। यहाँ पे जो पी आर की वैल्यू है ये आपकी फोर एक्स के बराबर है और जो पी क्यू की वैल्यू है ये आपकी सेवन एक्स के बराबर है। तो इस गिवन ratio से हमने ये देखा, आपसे बोला है कि ये वाला आप Proportion निकाल के दिखाइए, तो P by Q R is to as Q by P R. इसका ratio अगर हम ऐसे कोई चीज लिखते हैं तो इसका ratio, ये जो साइन दिया है ratio का दिया है, या हम बोल सकते थे P is to Q R, ठीक है, proportional as Q is to P R भी बोल सकते थे। तो अभी तो ये दिया है, इसका मतलब ये होता है कि ये जो आगे वैल्यू दी है ये न्यूमरेटर है और ये डिनोमिनेटर है। अगर ratio के फॉर्म में लिखेंगे तो ये आ जाएगा P by Q R upon Q by P R. Clear है? और इसको सॉल्व करेंगे तो ये तुम्हारा आ जाएगा P by Q R multiplied with P R by P R by Q. तो आर से आर कट गया और यहाँ पे ये आ गया P square by Q square which can be written as P by Q का होल स्क्वायर। क्लियर है? तो यहाँ पे P by Q whole square की अगर मैं वैल्यू बता दूंगा तो इसकी वैल्यू खुद निकल के आ जाएगी। That means मुझे वैल्यू किसकी बतानी है, मुझे बतानी है P by Q whole square की वैल्यू। अब देखिए यहाँ से P by Q कैसे बनेगा, तो यहाँ से P by Q मतलब P R by Q R अगर मैं कर दूं, therefore P R by Q R is equals to P R की वैल्यू है four x upon Q R की वैल्यू है वन एक्स। तो आर से आर डिडक्ट हो गया, यहाँ पे देखो ratio आया है P by Q का और वो आया है फोर बाय वन, ये आ गया। और इस फोर बाय वन को जब इधर सब्सटीट्यूट करूंगा तो फोर बाय वन का मतलब है फोर बाय वन का स्क्वायर और ये फाइनली आएगा सिक्सटीन बाय वन। तो यहाँ पे आ जाइए ऑप्शंस में, सिक्सटीन बाय वन मतलब सिक्सटीन इज टू वन आया है डी ऑप्शन, तो मैं डी ऑप्शन को टिक करूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हो गया हमारा सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। फोर्थ के बाद हम मूव कर रहे हैं फाइव की तरफ। देखिएगा फिफ्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, What number must be added to each term of the ratio nine is to eleven so that it becomes four is to five? ये कह रहा है कोई ratio है आपके पास नाइन बाय इलेवन का, ऐसा क्या ऐड करूं, कौन से नंबर को ऐसा मैं ऐड करूं इन दोनों के साथ, दोनों क्वांटिटीज के साथ, कि ये ratio कन्वर्ट हो जाए फोर इज टू फाइव में। कर सकते हैं सॉल्व, है आसान। ये फाइव नाइन एक्स के साथ जाके मल्टीप्लाई होगा नाइन प्लस एक्स के साथ, तो ये हो जाएगा nine plus x multiplied with five which is equals to four multiplied with eleven plus x. इसके बाद क्या करेंगे, तो इसके बाद आप देखिए फाइव इंटू नाइन ये हो जाएगा forty five plus five x which is equals to forty four plus four x.
और ये 5x, ये 4x यहाँ गया तो ये हो जाएगा 5x minus four x which is equals to forty four minus ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा 45 और 5x minus four x ये वैल्यू देगा x which is equals to minus one, तो x की वैल्यू आ गई माइनस वन। X आप देख रहे हैं माइनस वन मतलब डी ऑप्शन, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर है x equals to minus one. Finally question number fifth भी हमने कर लिया है सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। देखिएगा सिक्स क्वेश्चन क्या कह रहा है, A purse contains rupees 50, rupees 10 and rupees 5 notes in the ratio six is to three is to seven and the total amount in the purse is 730. ये देखो ये डिनोमिनेशन का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। Find the number of rupees five notes in the purse. पांच रुपए डिनोमिनेशन वाले कितने नोट्स हैं पर्स के अंदर? तो देखिए पचास रुपए वाले नोट्स थे, मतलब ऐसे नोट जिनके ऊपर पचास रुपए का डिनोमिनेशन है, ठीक है, ऐसे नोट जिनके ऊपर दस रुपए का डिनोमिनेशन है, ऐसे नोट जिनके ऊपर पांच रुपए का डिनोमिनेशन है, वो ratio में दिए हैं। तो ratio में दिए हैं तो एक काम करो, ratio रिमूव कर दो। कितने नंबर ऑफ नोट्स हैं, तो नंबर ऑफ नोट्स हैं यहाँ पे सिक्स एक्स, फिफ्टी वाले कितने सिक्स एक्स, ठीक है। फिर नंबर ऑफ नोट्स जिनके ऊपर दस रुपए का प्रिंट है वो है थ्री एक्स। फिर यहाँ पे नंबर ऑफ नोट्स जिनके ऊपर पांच रुपए का प्रिंट है वो है सेवन एक्स। तो यहाँ पे six x, three x and seven x total number of notes हैं जिनके ऊपर ये प्रिंट है। तो therefore amount, amount of rupees fifty denomination, पचास रुपए का अमाउंट कितना है, तो ये अगर मुझे निकालना है तो ये हमारा निकलेगा पचास रुपए वाला, मतलब सिक्स एक्स इंटू फिफ्टी। हर नोट के ऊपर पचास रुपए का प्रिंट है, ठीक है, और कितने नोट है, सिक्स एक्स नोट है, ठीक है। ऐसे दस रुपए वाले, तो अमाउंट कितना है, अमाउंट ऑफ रुपीज टेन, दस रुपए वाला कितना है, तो दस रुपए वाला डिनोमिनेशन यहाँ पर है, देखिएगा ये है हमारा कितना, थ्री एक्स मल्टीप्लाइड विद टेन, दस रुपए के साथ। और amount of rupees five denomination, पांच रुपए वाला डिनोमिनेशन की अगर मैं बात करूं तो पांच रुपए वाला डिनोमिनेशन हमारा कितना है, तो ये है हमारा सेवन एक्स इंटू फाइव।
तो यहाँ पे टोटल अमाउंट निकाला और इन सब का सम टोटल करेंगे तो वो निकल के आएगा अमाउंट जो पर्स के अंदर है वो है सात सौ तीस रुपये। तो देखिएगा इसको सॉल्व करने पे, किसको, इसको सॉल्व करने पे ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड एक्स, ठीक है, इसको सॉल्व करने पे ये आ जाएगा थर्टी एक्स और इसको सॉल्व करने पे ये आ जाएगा थर्टी फाइव एक्स। ये कह रहा है sum total, sum total amount, sum total is what, तो थ्री हंड्रेड एक्स को जब आप ऐड कर रहे हो थर्टी एक्स और इसको जब आप ऐड कर रहे हो थर्टी फाइव एक्स के साथ, तो ये अमाउंट निकल के आ रहा है सात सौ तीस रुपया। क्लियर? चलिए सॉल्व करेंगे तो ये आपका आ जाएगा three sixty five x which is equals to seven thirty. और फाइनली अगर आप x निकालते हैं तो x की वैल्यू आ रही है seven thirty upon three sixty five, सात सौ तीस अपॉन थ्री सिक्सटी फाइव, तीन सौ पैंसठ। और तीन सौ पैंसठ का जब टू टाइम्स करेंगे तो ये सात सौ तीस आएगा। आप करके देख सकते हैं, two into five is ten, ten का zero carry one, two into six is twelve, thirteen, thirteen का three carry one, two into three is six plus one is seven. तो यहाँ पे x की वैल्यू फाइनली कितनी आई, तो x की वैल्यू आ रही है टू। ये टू क्या आया, तो ये वो आए हैं जो मैंने एक अननोन क्वांटिटी ratio में मल्टीप्लाई की थी। आपसे पूछा पांच रुपए वाले जो नोट्स हैं वो कितने हैं, तो find the number of five notes, rupees five notes in the purse, तो वो है सेवन एक्स। तो देयरफॉर सेवन एक्स का मतलब है सेवन इंटू टू, मतलब टोटल फोर्टीन नोट्स हैं, फोर्टीन नोट्स ऑफ रुपीज फाइव। पांच रुपए डिनोमिनेशन वाले फोर्टीन नोट उसके पर्स में है जिसकी भी ये बात कर रहे हैं। क्लियर है? तो पांच रुपए वाले फोर्टीन नोट, मैं कहूंगा इसका आंसर बी ऑप्शन होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर यहां पे आएगा बी। क्लियर है? तो टोटल सिक्स क्वेश्चन हो गए हैं, टेन क्वेश्चंस आप इस वीडियो में वॉच कर रहे हैं, वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करिए। चलिए, तो हर एक क्वेश्चन सॉल्व हो गया। कमेंट बॉक्स में यहां तक बताइए वैरायटी आपको सही लग रही है। अभी क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखिए क्या है। तो सेवेंथ क्वेश्चन को देखिएगा, सेवेंथ क्वेश्चन में क्या कह रहा है। तो यहां पे ये कह रहा है if P is to Q is to R is to S is three is to four is to seven is to eight. अब देखो चार क्वांटिटीज दी हैं, चार क्वांटिटीज का चार ratio दिए हैं और वो आपस में ratio दिए हैं। तो आपको ये भी बोला है कि P प्लस S अगर पचपन है तो यहाँ से आपको एक इक्वेशन फॉर्म होती हुई दिख रही है। देखो करना क्या है, तो आपको बेसिकली Q प्लस R की वैल्यू निकालनी है अगर P प्लस S की वैल्यू ये होती है। तो यहाँ पे जो मुझे रेशियोज दिए हैं P is to Q is to R is to S, ये जो ratio दिया है अगर मैं इसमें देखूं तो ये वैल्यू हमारी आ रही है three is to four is to seven is to eight, यही आ रही है।
अगर मैं इसमें एक अननोन क्वांटिटी को डाल दूं, अननोन क्वांटिटी डाल दूं तो रेशियोज अलग हो जाएंगे। मुझे एक P की वैल्यू मिल जाएगी, मुझे एक Q मिल जाएगा, मुझे एक R मिल जाएगा, मुझे एक S मिल जाएगा। P की वैल्यू आ जाएगी थ्री एक्स, Q की वैल्यू आ जाएगी फोर एक्स, R की वैल्यू आ जाएगी सेवन एक्स और S की वैल्यू आ जाएगी एट एक्स। अब देखो आपको जो इक्वेशन दी है वो दी है P plus S की वैल्यू, तो P plus S की वैल्यू क्योंकि 55 बोली है तो that means P plus S मतलब three x plus eight x कितना होता है, तो ये हो जाएगा three x plus eight x which is equals to पचपन, और ये आ जाएगा eleven x is equals to fifty five और x की एक वैल्यू आएगी फिफ्टी फाइव बाई इलेवन और इसको सॉल्व करने पे x की वैल्यू आ रही है फाइव। इसको एक बॉक्स में डाल के छोड़ देते हैं। अब आपसे पूछा गया है, आपसे पूछा है q plus R, तो इस केस में q plus R की वैल्यू देखिएगा, q plus R मतलब four x plus seven x क्या होगा, तो four x plus seven x की वैल्यू क्या होगी, तो ये हो जाएगी आपकी अगेन इलेवन एक्स। क्लियर है? तो यहाँ पे भी इलेवन एक्स, तो इलेवन इंटू फाइव अगर आप कर दोगे तो इलेवन इंटू फाइव करने पे ये आ रहे हैं फिफ्टी फाइव, तो ये इलेवन इंटू फाइव फिफ्टी फाइव किसकी वैल्यू आई है, ये Q plus R की वैल्यू आई है। क्लियर है? तो इस Q plus R equal to fifty five को हम बोलेंगे ये आंसर आया है। हमारा आंसर यहाँ पे बी ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर बी है। क्या किया हमने सबसे पहले, तो जो हमें रेशियोज दिए थे उससे हमने पी क्यू आर एस की वैल्यू निकाली, उसको यूज किया जो हमें गिवन था वहां पर, वहां से x की वैल्यू निकाली और ये x की वैल्यू जो हमें फाइंड करनी थी वहां पे हमने सब्सटीट्यूट कर दी। तो फाइनली q plus R की वैल्यू इलेवन एक्स आई, x की वैल्यू हमारे पास फाइव थी, डालने पे फिफ्टी फाइव आई, q plus R की वैल्यू। क्लियर है? इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर एट्थ को देखिए। एट्थ क्वेश्चन में कह रहा है a metal X is fifteen times as dense as metal Z। अब ये एक अलग वैरायटी है, जब डेंस वाली बात आए तो आपको यहाँ पे डेंसिटी का फॉर्मूला पता होना चाहिए, और डेंसिटी का फॉर्मूला आपको यहाँ पे पता है कि डेंसिटी की जब हम बात करेंगे तो बेसिकली क्या दिया है, a metal X is fifteen times as dense as metal Z। तो यहाँ पे आ, मैं ऐसा कहूँगा कि मेटल एक्स, एक मेटल है एक्स, ये मेटल एक्स जो है ये फिफ्टीन टाइम्स है किसका, तो ये फिफ्टीन टाइम्स है as dense as metal Z। Metal Z के से इसका कंपैरिजन किया है, ठीक है। एक्स की डेंसिटी दी हुई है, ठीक है। अभी डेंसिटी इंटू वॉल्यूम अगर आप कर दें तो देखिएगा यहाँ पे क्या वॉल्यूम दिया आगे वो भी पढ़ लेते हैं। एंड अ मेटल वाई, एक मेटल है वाई जो हमें दिया हुआ है यहाँ पे कितना, eight times of metal Z, तो eight times as dense as metal Z, जितना मेटल जेड डेंस है उतना ही वाई जो है उसका एट टाइम्स है। तो हम यहाँ बोलते हैं let the density of metal Z, let the density of metal Z, एक मेटल है Z, कोई भी मेटल है वो एक्स वाई जेड, ठीक है। तो एक कोई मेटल है मेटल Z, उसकी डेंसिटी को हम क्यों ना एज्यूम कर लें K, क्लियर है। तो K उसकी डेंसिटी है, इसका मतलब अगर density of metal Z K है तो X जो है वो 15K होगा। यहाँ पे क्लियर है ये चीज, तो हम यहाँ पे ले रहे हैं 15K, ठीक है। और यहाँ पर हम ले रहे हैं जो Y है इसकी डेंसिटी इन्होंने बोला है 8K, क्योंकि Z से इनका कंपैरिजन किया, Z की जो डेंसिटी थी वो तो K, तो X की जो डेंसिटी है वो है 15K। तो डेंसिटी ऑफ X आपको दी हुई है, डेंस बोला है तो डेंसिटी आपको दी हुई है, और आपने क्या एज्यूम किया डेंसिटी ऑफ Z को, क्योंकि K assume किया था वो K यहाँ डाल दिया, ठीक है। आगे क्या बोला है, in what ratio should this two metals be mixed. अगर इन दोनों मेटल्स को आप मिक्स्ड करोगे, अगर आप x प्लस वाई करते हैं, ठीक है, दोनों मेटल्स का को मिक्स करते हैं तो इनका कुछ मास होगा। अगर दोनों मेटल्स का मास को मिक्स करेंगे तो ये आपको एक एलॉय दे रहा है, और इस एलॉय की जो डेंसिटी है, ठीक है, ये डेंसिटी ऑफ एलॉय भी आपको दी है। तो डेंसिटी ऑफ न्यू एलॉय, एक नया एलॉय बनेगा, ये आपको दिया है। मिक्स करने पे this two metals we mix to get an alloy which is 13 times, वो जो एलॉय है वो 13 टाइम्स है डेंस एज मेटल Z, तो वो 13K है, ठीक है। तो डेंसिटी ऑफ न्यू एलॉय आपको 13K बोली है, और x प्लस वाई करने पे आपको एक नया एलॉय मिल रहा है, उस एलॉय की जो डेंसिटी है वो 13K है। क्या मैं यहाँ पे एक काम कर सकता हूँ कि हम यहाँ पे density is equals to mass upon volume, हमें ये फॉर्मूला पता है। देखिएगा अगर मैं यहाँ पे इसका यूज़ करूँ कि एज we know, जैसा कि हमें पता है, हमें ये पता है कि density is equals to mass upon volume. तो अगर इन दोनों मेटल्स को मैं मिक्स करूंगा तो कुछ मास होगा, कुछ क्वांटिटी होगी जो दोनों मिक्स करके एक एड ऑन क्वांटिटी बनाएगी, ठीक है। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं, therefore mass of mass of X, X का जो मास आ जाएगा वो आ जाएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, ये वॉल्यूम डेंसिटी के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, और डेंसिटी हमें पता है x की डेंसिटी है 15 के, तो 15 के इसकी डेंसिटी है, और मैं बोलता हूँ इसका कुछ वॉल्यूम था, let the volume be P, तो मैं बोलता हूँ इसका वॉल्यूम P था जो इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 15 के P। तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि वॉल्यूम P, इसका कुछ मैंने वॉल्यूम लिया, तो volume of X is equals to P, and यहाँ पे मैं ले लेता हूँ वॉल्यूम ऑफ या मास ऑफ वॉल्यूम मैं ले लेता हूँ यहाँ पे कितना, या वॉल्यूम वॉल्यूम ऑफ वाई मैं ले लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ये हम ले लेते हैं क्यू, ऐसा ले लेते हैं। तो आप देखेंगे कि अगर वॉल्यूम इस एक्स मेटल का पी है और वॉल्यूम वाई मेटल का अगर क्यू है, और इन वॉल्यूम्स को अगर डेंसिटी के साथ मल्टीप्लाई किया जाएगा तो वो उनका मास देगा। तो हम बोल सकते हैं mass of X is equals to 15 K P, ठीक है। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई ना दिखाते हुए हम डायरेक्टली लिखते हैं 15 के पी, ठीक है, पी स्मॉल पी लिया है मैंने। ऐसे ही मैं बोलूंगा कि mass of Y, Y metal का जो मास होगा वो हो जाएगा आपका 8 K Q, eight K Q, clear है। इन दोनों मास को जब आप ऐड कर रहे हो तो 15 के पी को जब आप ऐड कर रहे हो किसके साथ, 8 के क्यू के साथ, तो यहां पे आपको एक 13 के डेंसिटी का एलॉय मिल रहा है और उसका जो वॉल्यूम होगा, ठीक है भाई, वो भी तो density plus density will give you a density, ठीक है। तो डेंसिटी एंड वॉल्यूम मतलब यहाँ पे मास प्लस मास एक नया मास देगा, वो नए एलॉय का जो मास होगा वो होगा 13 के, और इन दोनों का वॉल, इन दोनों का मैं ऐसा कहूंगा कि मास, इन दोनों का मास जो है वो ऐड हो जाएगा। तो इसका भी एक मास है, इसका भी एक मास है, सॉरी इसका भी एक वॉल्यूम है, इसका भी एक वॉल्यूम है। इसको ऐसे समझना कि ये मैंने मास से मास ऐड किया, नए एलॉय का मास कितना आया तो वो आएगा डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और डेंसिटी नए वाले एलॉय की है 13 के, ये बोली हुई है, तो यहाँ पे बोला density of new alloy is 13 K, ठीक है, और इसका वॉल्यूम, तो नए वाले एलॉय का वॉल्यूम इन दोनों के वॉल्यूम का एडिशन होगा, मतलब P plus Q होगा। ये चीज समझ आ रही है? तो मैंने P एक पर्टिकुलर, मैंने मान लीजिए एक कंटेनर लिया जिसके अंदर मेटल X का कुछ वॉल्यूम है, और मैंने एक दूसरा बीकर लिया जिसमें मेटल Y है जिसका कुछ वॉल्यूम है, ठीक है, जिसको मैंने Q माना है। तो वो जब P और Q add होगा तो एक पूरे बीकर में से P plus Q add करके डाला है, इसलिए मैंने ये वॉल्यूम मल्टीप्लाई हुआ है नए वाले एलॉय की डेंसिटी के साथ। इसको सॉल्व करेंगे तो ये सॉल्व होने पे देखो क्या देगा, ये देगा 15 K P plus eight Q, 15 K P plus eight K Q which is equals to 13 K P plus 13 K Q. अभी 15 के पी और 13 के पी ये माइनस होगा तो ये हो जाएगा 2 K P which is equals to ये 8 के क्यू यहाँ जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, 13 माइनस 8 कितना होता है तो ये होगा 5 के क्यू।
Clear है? अभी दोनों तरफ k से k कट जाएगा तो P upon Q is equals to five upon two आएगा। ये ratio आपका निकल के आया। मैं कहूँगा फाइव इज टू टू के ratio में ये इनका वॉल्यूम है, P और Q क्या था, वॉल्यूम था, ठीक है। तो किस वॉल्यूम में मिक्स करना है, तो आपको X मेटल का वॉल्यूम फाइव लेना है, ठीक है, और Q मेटल जो है इसका वॉल्यूम आपको टू लेना है। यही ratio पूछा था फाइव इज टू टू, ये रहा आपका डी ऑप्शन। तो मैं कहूँगा यहाँ पे जो आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर एट्थ में वो आएगा डी ऑप्शन। तो यहाँ पे कैसे चीज़ों को सॉल्व करना था प्रॉपर हर एक स्टेप वाइज मैंने चीज़ों को समझाया है, फॉर्मूले का यूज़ किया है जो हमें पता है, और जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो इस फॉर्मूले को आपको मिस नहीं करना। Density is equals to mass upon volume, clear है? तो five is to two D option आया क्वेश्चन नंबर एट का। मूव करिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। नाइन्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है ऐसा क्या ऐड करूं, what must be added to each numbers three seven eight and sixteen so the resulting numbers are in proportion. इनसे जो नंबर्स मिले तो ऐसा क्या ऐड करूं, जो भी ऐड करेंगे वो सिमिलर वैल्यू होगी। तो मैं बोल रहा हूं let the number be x, let the number be x, जिसको ऐड करना है। तो देयरफॉर थ्री एक्स और सॉरी थ्री प्लस एक्स आएगा, यहाँ पे नंबर ऐड हो रहा है ना, तो ये आ जाएगा आपका three plus x comma seven plus x comma eight plus x comma sixteen plus x. जब इस एक्स को ऐड करूंगा इन नंबर्स के साथ तो ये Proportion में आ जाएंगे, और ये बोला है Proportion, दैट मीन्स जो इनको Proportion बना रहा है वो एक्स ऐड करने पे हो रहा है। मतलब थ्री प्लस एक्स अपॉन जब मैं सेवन प्लस एक्स करूंगा तो ये वैल्यू मेरी आ रही है eight plus x upon sixteen plus x. Proportion में ये वाला ratio इक्वल है इसके ratio के, तो ये हमने Proportion में सॉल्व करने का तरीका है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दो तो ये आ जाएगा three plus x multiplied with sixteen plus x which is equals to eight plus x multiplied with seven plus x. Solve करिए तो ये हो जाएगा थ्री इंटू सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा आपका seventy eight, three into six is eighteen, eighteen का एट कैरी वन फोर्टी एट, तो यहाँ पे ये सेवन नहीं है ये फोर्टी एट है, चलिए फोर है, तो three into sixteen is forty eight और फिर three plus x is plus three x, फिर plus sixteen x plus x square which is equals to eight into seven, तो ये आ जाएगा fifty six, eight into x plus eight x.
X into seven plus seven x plus x into x मतलब प्लस एक्स स्क्वायर, दोनों तरफ x square x square common values cut हो जाएंगी, ठीक है। क्या बच रहा है, तो ये बच रहा है 48 प्लस यहाँ पे 19x which is equals to 56 plus 7 plus 8 is 15x। इसको सॉल्व करेंगे तो 48 इधर जाएगा, 56 माइनस 48 और 15x इधर आएगा, तो ये हो जाएगा 19x minus 15x which is equals to 19x minus 15x is equals to 56 minus 48, तो 56 माइनस 48 और 19 में से 15 गए तो 19 में से 15 जाने पे ये आपका बचेगा 4x is equals to 56 minus 48 will give you 8, x की वैल्यू आएगी 2। देखिएगा ये जो x की वैल्यू 2 आई है तो what must be added, 2 must be added. मैं कहूंगा इसका आंसर सी ऑप्शन होना चाहिए। क्लियर है? 2 वो नंबर है जिसको अगर मैं हर नंबर के साथ ऐड कर दूं तो ये इन नंबर्स को Proportion में बना देगा, बस सिंपल। तो Proportion की इक्वेशन लगाई यहाँ पे, लेकिन ये तभी लगाई है जब हमने x ऐड किया और उस x की वैल्यू निकाल लो। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हो गया आपके सामने सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखिएगा, लास्ट सवाल इस वीडियो का। The cost of 570 bags of the rice is rupees 17,100. Find the number of bags of rice which can be bought for rupees 19,200. Direct proportion का क्वेश्चन दिख रहा है। ये कह रहा है अगर मैं सत्रह हजार एक सौ में इतना अमाउंट अगर मेरे पास है, ठीक है, तो इन रुपीज 17,100 मैं कहता हूं कि मुझे 570 बैग राइस मिल जाएगा, ठीक है, तो 570 बैग्स मिल जाएंगे। और अगर मैं कहता हूं कि मेरे पास इन रुपीस 19,200, अगर मेरे पास 19,200 रुपये हैं तो मेरे पास कितने बैग्स आएंगे ये मुझे नहीं पता। तो let the number of bags be x. अगर मेरे पास इतना अमाउंट है तो कितने बैग आएंगे, तो कॉमन सी बात है पहले अमाउंट कम था तो 570 आया, अभी अमाउंट बढ़ गया तो बैग भी बढ़ेंगे। तो ये डायरेक्ट Proportion का क्वेश्चन है। कौन सा है? डायरेक्ट Proportion. एक क्वांटिटी बढ़ रही है तो दूसरी भी बढ़ेगी। और डायरेक्ट Proportion के समय मैंने आपको फॉर्मूला सिखाया था, वो था x one upon y one is equals to x two upon y two. अब सर ये एक्स वन वाई वन जिसने थ्योरी लेक्चर अटेंड किया होगा उसको पता है। देखिएगा यहाँ पे मैंने बताया था एट्थ क्लास में इस तरह के सवाल आपने किए थे, वो क्या थे, तो वो था आपका अमाउंट। देखिए चार्ट बनाना सिखाया था आपको, एक अमाउंट दिया था और एक नंबर ऑफ बैग्स दिए थे।
और नंबर ऑफ बैग्स, तो अमाउंट आपको दिया था सत्रह हज़ार एक सौ रुपये और नंबर ऑफ बैग्स इसमें आ रहे थे फाइव सेवेंटी, और फिर उसके बाद आपके पास अमाउंट था उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये, तो इसमें बैग्स आपने माना था एक्स। मैं एक काम करता हूँ कि अमाउंट को मैं ले लेता हूँ एक्स की क्वांटिटी और नंबर ऑफ बैग्स की क्वांटिटी को मैं ले लेता हूँ वाई। जब ऐसा करूँगा तो यहाँ पे मैं क्या इन चीज़ों को बोल सकता हूँ कि ये जो क्वांटिटी है, अगर मैं वाइट पेन से लिख दूँ यहाँ पर कि ये जो क्वांटिटी है ये एक्स वन है, ये एक्स टू है, ये वाई वन है, ये वाई टू है। क्लियर? तो हमें वाई टू निकालना है बेसिकली। ये जो एक्स मैंने यहाँ लिखा है इसकी जगह आप लिख दीजिए वाई टू बैग्स, तो यहाँ पे ये आ जाएंगे वाई टू बैग्स निकालना है आपको। क्लियर? इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, तो इसको हम सॉल्व करने के लिए x one upon Y one करेंगे, मतलब सत्रह हज़ार एक सौ को हम डिवाइड करेंगे पाँच सौ सत्तर से, विच इज़ इक्वल्स टू उन्नीस हज़ार दो सौ X two upon Y two, और यहाँ से वाई टू निकालेंगे तो ये वाई टू ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा और उन्नीस हज़ार दो सौ के साथ मल्टीप्लाई होगा पाँच सौ सत्तर अपॉन one seven one double zero. Clear है? बस दो ज़ीरो से आप दो ज़ीरो काट दीजिए, ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो काट दिए, और 570 और 171, तो ये कौन से टेबल में आता है दोनों अगर आप देखेंगे 57 का टेबल, तो 57 वन टाइम्स इज 57 एंड 0, 57 थ्री टाइम्स आप देखिए तो 171 होता है। तो 171 इंटू सॉरी 57 इंटू थ्री करेंगे तो 3 into seven is 21, 2 carry, 3 into five is 15, 16, 17, yes. तो यहाँ पे इस 3 से आप 192 को कट कर दीजिए, तो फाइनली यहाँ पे y2 की आ जाएगी वैल्यू। कितने बैग्स आ रहे हैं, तो 3 5 टाइम्स इज 15, ठीक है, यहाँ 3 6 टाइम्स इज 18, तो 3 6 टाइम्स इज 18 और 3 4 टाइम्स इज 12, तो 64 इंटू टेन मतलब 640 बैग्स आएंगे। पहले कितने आप आ रहे थे, तो पहले आपके पास आप आ रहे थे 570 बैग, अब कितने आप आ रहे हैं, बढ़ के आ रहा है, वो आ रहा है 640। अमाउंट बढ़ाया, नंबर ऑफ बैग्स ज़्यादा आएंगे, 640। तो आंसर है यहाँ पे सी ऑप्शन। क्लियर है? आंसर क्या आया, तो फाइनली मैं टिक कर देता हूँ, answer C is the right answer. तो यहाँ पे 10 क्वेश्चन जो इस शीट में मैंने कवर अप किए, छोटी वीडियो थी, पूरा देखिएगा, वॉच लास्ट तक करिएगा क्योंकि वैरायटी पूरी मैंने सॉल्व कराई है। अब सर ये और कहाँ मिलेंगे, प्रैक्टिस शीट्स और कहाँ मिलेंगी और इजीली हम लोग विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट देख पाएँ, तो इसके लिए आपको टाइप करना है गूगल राजा के पास जाके Magnet Brains dot com.
टाइप करते ही आपके पास इस तरीके से आपकी वेबसाइट आ जाएगी, तो आप वेबसाइट पे आ जाइए। वेबसाइट पे विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट, कोई फीस कोई चार्जेस आपको कहीं पे नहीं करने, कोई सब्सक्रिप्शन चार्जेस नहीं। आप डायरेक्टली यहाँ से आप सारे टीचर्स से एक अरेंज मैनर में सारी वीडियोस मिलेंगी, आप सारे टीचर्स से पढ़ सकते हैं। आप जैसे ही टाइप करते हैं Magnet Brains डॉट कॉम, तो यहाँ पे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के हेड के नीचे आपको मिलेंगे सारे ऑप्शन, ठीक है। फ्रॉम क्लासेस, अगर आप किसी क्लास का स्कूल स्टडी करना चाह रहे हैं तो school study related NCERT books सब कुछ कंप्लीट तरीके से अवेलेबल। और उसके साथ साथ आप तैयारी करना चाह रहे हैं IIT JEE की, तो एनटीएससी ओलंपियाड के जस्ट नीचे आप स्क्रॉल करिए तो आपको ऑप्शन मिलेगा IIT JEE। इसको क्लिक करते ही आपके पास सारी टीचर्स, अगर आपके घर में कोई बड़े भाई बहन हैं जो अभी इलेवेंथ ट्वेल्थ में हैं तो आप उनको भी बताइए, सारा कोर्स फ्री अवेलेबल है। इसी के साथ में फाउंडेशन, अगर आपका घर में या आप खुद सेवेंथ एट नाइन टेंथ में हैं तो डेफिनेटली अभी से तैयारी चालू कर दीजिए। तो फाउंडेशन लेवल की तैयारी आपको यहाँ पे चाहे फिजिक्स का सब्जेक्ट हो, चाहे केमिस्ट्री का सब्जेक्ट हो, चाहे आपका मैथ्स का सब्जेक्ट हो, आपको मेरे द्वारा पढ़ना है। वॉच now पे क्लिक करिए, वॉच now पे क्लिक करते ही आप आ जाएंगे उन टीचर्स द्वारा पढ़ाए हुए proper topic wise arrange manner में आपको सारे लिंक्स मिलेंगे, सारे चैप्टर से नाम मिलेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे वीडियो रन होना स्टार्ट। तो इतना आसान है घर बैठे बैठे तैयारी करना, हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन, और वो भी आपका सपना कंप्लीट करा रहा है सिर्फ Magnet Brains. तो Magnet Brains IIT JEE NEET channel को जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि डेली कुछ नया आ रहा है, कुछ नए नोटिफिकेशंस आते हैं, कुछ नई मार्केट की न्यूज़, तो इस तरीके से आपको सारे नोटिफिकेशन टाइम रहते मिल जाए। कोई भी नई वीडियो फ्लोट होती है डेली, क्योंकि दो दो तीन तीन वीडियोस आ रही हैं, तो आपको वीडियोस पहले मिले, इसके लिए आपको सब्सक्राइब करना है ज़रूरी। और उसी के साथ में जल्दी से अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और वीडियो को लाइक देना ना भूलिए। चलिए मिलते हैं प्रैक्टिस शीट टू में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.